व्याख्यान में आप सबका स्वागत है। पिछले व्याख्यान में हमने बुद्धि नामक गुण का अध्ययन करते समय ये जाना था कि बुद्धि का एक जो भेद होता है यथार्थ अनुभव, वह चार प्रकार का होता है। जो यथार्थ अनुभव या ज्ञान और उसके नाम थे, हमने जाने थे प्रत्यक्ष, अनुमिति, उपमिति और शाब्द। तथा उन चार प्रकार के अनुभवों के प्राप्ति के जो करण हैं, जो असाधारण कारण हैं, उनके नाम हमने पढ़े थे कि वो प्रत्यक्ष, अनुमान, उपमान और शब्द होते हैं। आज हम उन्हीं चार प्रकार के जो अनुभव हैं, यथार्थ ज्ञान हैं, उनके करणों या प्रमाणों का अध्ययन प्रारंभ करेंगे। हमने देखा था कि जो यथार्थ अनुभव है उसका दूसरा नाम प्रमा है और उस प्रमा की प्राप्ति के करण होने से इनको प्रमाण कहा जाता है। दर्शन में प्रमाणों के बल पर प्राप्त जो ज्ञान है वही यथार्थ ज्ञान या यथार्थ अनुभव होता है। और ये जो प्रमाण हैं चार, कौन-कौन से? प्रत्यक्ष, अनुमान, उपमान और शब्द, उनका हम अध्ययन अब प्रारंभ कर रहे हैं। ग्रंथ के अनुसार प्रत्यक्ष प्रमाण का वर्णन इस तरह से है। तत्र प्रत्यक्ष ज्ञान करणम प्रत्यक्षम। इनमें चार प्रकार के प्रमाणों में जो प्रत्यक्ष ज्ञान का करण होता है वह प्रत्यक्ष प्रमाण कहा जाता है। प्रत्यक्ष ज्ञान से करणम, प्रत्यक्ष ज्ञान का करण प्रत्यक्षम प्रत्यक्ष प्रमाण होता है। यहाँ आया प्रत्यक्ष ज्ञान का यह करण होता है, तो प्रश्न होता है प्रत्यक्ष ज्ञान क्या होता है, तो उसे आगे समझाते हैं। इंद्रियार्थ सन्निकर्ष जन्यम ज्ञानम प्रत्यक्षम। इंद्रिय और अर्थ उनके सन्निकर्ष से उत्पन्न जो ज्ञान है वह प्रत्यक्ष होता है। इंद्रिय और पदार्थ के संबंध, सन्निकर्ष या संबंध से उत्पन्न ज्ञान प्रत्यक्ष ज्ञान कहा जाता है। तद्विविधम, यह प्रत्यक्ष ज्ञान दो प्रकार का होता है, निर्विकल्पकम सविकल्पकम चेति, निर्विकल्पक और सविकल्पक। तत्र निष्प्रकारकम ज्ञानम निर्विकल्पकम यथेदम किंचित। इनमें जो प्रकार से रहित ज्ञान होता है वह निर्विकल्पक ज्ञान होता है, जैसे यह कुछ है। इंद्रिय के द्वारा जब पदार्थ का संपर्क होता है, उससे संबंध होता है और उसके विशेषण आदि से रहित जो ज्ञान प्राप्त होता है, केवल इतना ही ज्ञान होता है कि यह कुछ है, तो विकल्प से रहित यह ज्ञान निर्विकल्पक ज्ञान कहा जाता है। सप्रकारकम ज्ञानम सविकल्पकम, और विषय के प्रकार से युक्त जो ज्ञान प्राप्त करती है इंद्रिय, उसको सविकल्पक प्रत्यक्ष कहते हैं। यथा डित्थोयम श्यामोयम इति, जैसे ये डित्थ नाम का व्यक्ति है और सांवला है, तो यहाँ व्यक्ति के विशेषण आदि का बोध भी हुआ। अतः प्रकार से युक्त होने से यह ज्ञान सविकल्पक ज्ञान है। अब आगे बताते हैं कि ये जो इंद्रिय और पदार्थ का सन्निकर्ष है, क्या एक ही प्रकार का होता है या अलग अलग प्रकार के प्रत्यक्ष ज्ञान में अलग अलग सन्निकर्ष काम आते हैं? तो आगे बताते हैं कि प्रत्यक्ष ज्ञान हेतु इंद्रिया सन्निकर्ष षड्विध है। ये जो प्रत्यक्ष ज्ञान का हेतु रूप होता है, इंद्रिय और पदार्थ का सन्निकर्ष, ये छह प्रकार का होता है। सन्निकर्ष होता क्या है? यह प्रत्यक्ष ज्ञान का हेतु होता है। और यह होता कितने प्रकार का है? षड्विध है, छह प्रकार का। छह प्रकार जो है उनके नाम क्या हैं? संयोग है, संयुक्त समवाय, संयुक्त संवेद समवाय, समवाय, संवेद समवाय, विशेषण, विशेष भावश्चेति च इति। इनके नाम हिंदी में इसी रूप में आएँगे। संयोग, संयुक्त समवाय, संयुक्त संवेद समवाय, समवाय, संवेद समवाय, विशेषण, विशेष भाव। इनके स्वरूप क्या होते हैं या ये किस तरह का प्रत्यक्ष करने में कौन सा सन्निकर्ष होता है, इसका जो है उल्लेख आगे किया जा रहा है। चक्षुषा घट प्रत्यक्ष जनने संयोग सन्निकर्ष है। नेत्र के द्वारा घड़े का प्रत्यक्ष करने में संयोग सन्निकर्ष होता है। नेत्र इंद्रिय जब घटपट इत्यादि पदार्थों का से संपर्क करती है, उन, उसका उनसे संबंध होता है और उससे उसके आकार आदि का जो ज्ञान होता है तो वहाँ संयोग सन्निकर्ष होता है। घट रूप प्रत्यक्ष जनने संयुक्त समवाय सन्निकर्ष है। घड़े के रूप का प्रत्यक्ष करने में संयुक्त समवाय सन्निकर्ष होता है। कारण बताते हैं आगे कि यहाँ ये दूसरा जो सन्निकर्ष क्यों होता है, तो कहते हैं चक्षु संयुक्त घटे रूप से समवायात। चक्षु से संयुक्त घट में रूप समवाय संबंध से रहता है। इस सन्निकर्ष से हम जानते हैं कि घड़ा नीला है, पीला है इत्यादि, क्योंकि जो घड़े का आकार है उसमें जो रूप है वो समवाय संबंध से रहता है, अतः उसका जो प्रत्यक्ष है वह हमें संयुक्त समवाय सन्निकर्ष से होता है। अब आगे बताया कि रूपत्व सामान्य प्रत्यक्ष संयुक्त संवेद समवाय सन्निकर्ष है। रूपत्व सामान्य का प्रत्यक्ष करने में संयुक्त संवेद समवाय सन्निकर्ष होता है। क्यों? तो बताते हैं चक्षु संयुक्त घटे रूपम संवेतम तत्र रूपत्व रूपत्व से समवायात। चक्षु से संयुक्त घड़े में जो रूप संवेद संबंध से रहता है, वहाँ उस रूप में रूपत्व समवाय संबंध से रहता है। तो इस तरह से यहाँ हमने नेत्र इंद्रिय के द्वारा किसी पदार्थ का जो प्रत्यक्ष ज्ञान प्राप्त करने में तीन तरह के संबंधों का ज्ञान प्राप्त किया ग्रंथ के अनुसार।
किसी और उसमें केवल घड़े को लिया गया कि घड़े के आकार का प्रत्यक्ष करने में संयोग सन्निकर्ष, उसके रूप का प्रत्यक्ष करने में संयुक्त समवाय सन्निकर्ष तथा उसके रूपत्व का प्रत्यक्ष करने में संयुक्त संवेद समवाय सन्निकर्ष होता है। तो एक ही पदार्थ का प्रत्यक्ष ज्ञान प्राप्त करने में नेत्र इंद्रिय के द्वारा यहाँ तीन तरह के सन्निकर्ष का अध्ययन हमने किया। अब आगे बताते हैं कि जैसे दूसरी इंद्रियों के द्वारा भी प्रत्यक्ष ज्ञान होता है, जैसे कर्णेंद्रिय के द्वारा, तो वहाँ कौन सा सन्निकर्ष होता है? तो आगे बताते हैं, श्रोत्रेण शब्द साक्षात्कार समवाय सन्निकर्ष है। श्रोत्र के द्वारा अर्थात कान के द्वारा शब्द का साक्षात्कार करने में समवाय सन्निकर्ष होता है। क्यों? तो आगे हेतु बताते हैं, कर्ण विवर वृत्त आकाश से श्रोतत्वात्। कर्ण विवर के अंदर विद्यमान जो आकाश है वही कान है। कर्ण विवर में जो रिक्त स्थान है, आकाश है, वही जो है श्रोत्र है। और शब्द से आकाश गुणत्वात्, जो शब्द है वो आकाश का गुण है। अतः गुण गुणी न समवायात, और जो गुण और गुणी है उनमें समवाय संबंध होता है। जो गुण है वो गुणी के बिना नहीं रह सकता, तो गुण और गुणी में समवाय संबंध है। अतः श्रोत्र के द्वारा शब्द का साक्षात्कार करने में कौन सा सन्निकर्ष काम आता है? समवाय सन्निकर्ष होता है। शब्दत्व साक्षात्कार संवेद समवाय सन्निकर्ष है, और शब्द में जो शब्दत्व विद्यमान होता है उसका साक्षात्कार करने में संवेद समवाय सन्निकर्ष होता है। कारण बताते हैं कि श्रोत्र संवेदे शब्दे शब्दत्व से समवायात। श्रोत्र से संवेद जो शब्द है उसमें शब्दत्व समवाय संबंध से रहता है। इस तरह से यहाँ हमने जो नेत्रेंद्रिय और जो श्रोत्र इंद्रिय के द्वारा होने वाले प्रत्यक्ष ज्ञान में पांच प्रकार के सन्निकर्षों का ज्ञान प्राप्त किया। ये सारे जो प्रत्यक्ष ज्ञान ये भाव रूप में होते हैं, लेकिन कभी-कभी हम अभाव रूप में भी ज्ञान प्राप्त करते हैं। दो तरह से हम कहते हैं ये चीज़ है, और दूसरी तरफ से हम ये भी कहते हैं ये चीज़ यहाँ नहीं है। तो उस अभाव का प्रत्यक्ष कैसे होता है उसका वर्णन आगे करते हैं कि अभाव प्रत्यक्ष विशेषण विशेष भाव है सन्निकर्ष है। अभाव का प्रत्यक्ष करने में विशेषण विशेष भाव सन्निकर्ष होता है। जैसे घट अभावत भूतलम, यह भूतल घड़े के अभाव से युक्त है। हम किसी स्थान की जानकारी दे रहे हैं कि यह स्थान कैसा है, घड़े के अभाव से युक्त है। इत्यत्र चक्षु संयुक्ते भूतले घटाभाव से विशेषणत्वात्। यहाँ चक्षु से संयुक्त जो भूतल है उसमें जो घड़े का अभाव है वो विशेषण है। भूतल तो विशेष है और वो कैसा है, घड़े के अभाव से युक्त है, ये विशेषण है। तो चक्षु जब उस भूतल से संयुक्त हुई तो उसको किस रूप में जाना कि यह घड़े के अभाव से युक्त है, यह भूतल घड़े के अभाव से युक्त है। इस तरह से यहाँ अभाव का प्रत्यक्ष करने में विशेषण विशेष भाव सन्निकर्ष है।
एवं सन्निकर्ष षटकम जन्यम ज्ञानम प्रत्यक्षम। इस प्रकार छह प्रकार के सन्निकर्ष से उत्पन्न ज्ञान प्रत्यक्ष कहा जाता है। तत्कर्णम इंद्रियम। और इस छह प्रकार के सन्निकर्ष से उत्पन्न जो प्रत्यक्ष ज्ञान का करण है, जो असाधारण कारण है, वो इंद्रिय होती है। बिना इंद्रिय के यह ज्ञान नहीं होता। तस्मात् इंद्रियम प्रत्यक्ष प्रमाणम, इसलिए इंद्रिय ही प्रत्यक्ष प्रमाण है इति सिद्धम यह सिद्ध हुआ। अर्थात इंद्रिय ही प्रत्यक्ष प्रमा का करण होती है, यहाँ यह सिद्ध हुआ। इस तरह से यहाँ तक हमने ग्रंथ के अनुसार प्रत्यक्ष जो प्रमाण है उसका लक्षण पढ़ा और उसके संदर्भ में प्रत्यक्ष ज्ञान क्या होता है, कितने प्रकार का होता है, यह जाना तथा प्रत्यक्ष ज्ञान के लक्षण में जो आया था इंद्रियों और विषय का, पदार्थ का सन्निकर्ष तो उस सन्निकर्ष को जाना कि यह जो सन्निकर्ष है प्रत्यक्ष ज्ञान की प्राप्ति में ये छह प्रकार का होता है। तीन सन्निकर्ष हमें नेत्र इंद्रिय के द्वारा प्रत्यक्ष ज्ञान प्राप्ति के संदर्भ में पढ़े और दो जो सन्निकर्ष वो कर्णेंद्रिय के द्वारा ज्ञान प्राप्ति के प्रसंग में पढ़े और एक जो सन्निकर्ष वो हमने अभाव का प्रत्यक्ष करने के संबंध में जाना। अब जब हम इसकी व्याख्या लिखेंगे तो यहाँ पर इंद्रिय को हम समझा सकते हैं कि इंद्रिय जो है यहाँ पर ज्ञानेंद्रिय जो पाँच होती हैं हमारे जो नेत्र है, कर्ण है, नासिका, जिह्वा और त्वचा, इनके द्वारा जो विषयों का ज्ञान प्राप्त किया जाता है वह प्रत्यक्ष ज्ञान होता है। और सन्निकर्ष को समझाएँगे कि सन्निकर्ष जो शब्द है इसके शब्दकोश में अनेक अर्थ दिए गए हैं, किंतु जो अनेक अर्थ हैं जैसे किसी चीज़ को समीप खींचना, लाना, किसी चीज़ के सामीप्य को, उसकी उपस्थिति को, संबंध आदि को सन्निकर्ष कहा जाता है। किंतु न्याय दर्शन में यह एक विशेष पारिभाषिक अर्थ में प्रयुक्त हुआ है, इंद्रिय और विषय का संबंध। सन्निकर्ष का जो पारिभाषिक अर्थ है न्याय दर्शन में वो है इंद्रिय और पदार्थ का संबंध, विषय का संबंध। वही अर्थ हम यहाँ ग्रहण करेंगे। समवाय शब्द के भी शब्दकोश में अनेक अर्थ दिए हुए हैं, जैसे समुदाय, समूह, ढेर, किसी चीज़ की जो राशि है, और घनिष्ठ संबंध। लेकिन वैशेषिक दर्शन में ये जो घनिष्ठ संबंध है, अटूट संबंध है, जो नित्य संबंध है, जैसा कि आगे आएगा, वही समवाय शब्द का अर्थ ग्रहण किया गया है। यहाँ पर भी वही ग्राह्य है। यह जो नित्य संबंध है वो जैसे अवयव का अवयवी के साथ, गुण का गुणी के साथ, जाति का व्यक्ति के साथ, अर्थात ये दो तत्व जो एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते, एक दूसरे के ऊपर आश्रित होते हैं, उनका जो नित्य संबंध होता है वह समवाय संबंध कहा जाता है। कभी नहीं टूटने वाला संबंध।
इसी में आगे समझाया जाएगा, क्योंकि वैशेषिक दर्शन सात पदार्थों में एक पदार्थ समवाय भी मानता है। तो इस तरह से यहाँ हमने प्रत्यक्ष प्रमाण से संबंधित अध्ययन किया। इससे संबंधित प्रश्न का अभ्यास भी थोड़ा सा कर लेते हैं कि प्रत्यक्षम किम, तो हम बताएँगे प्रत्यक्ष ज्ञान से करणम प्रत्यक्षम, इंद्रिया सन्निकर्षजन्यम ज्ञानम प्रत्यक्षम। प्रत्यक्ष ज्ञानम किम? इंद्रिया सन्निकर्षजन्यम ज्ञानम प्रत्यक्षम। कतिविधम? तद्विविधम, निर्विकल्पकम सविकल्पकम चेति। आगे प्रश्न हो सकता है कि सन्निकर्ष कः कतिविधश्च, तो हो जाएगा प्रत्यक्ष ज्ञानस्य हेतुः इंद्रिया सन्निकर्ष एष षड्विध है। नाम उनके पूछे जाएं तो नामानि इमानि सन्ति। संयोग है, संयोग समवाय, संयोग संवेद समवाय, समवाय संवेद समवाय, विशेषण विशेष भावश्च इति। तो इस तरह से इनसे संबंधित संस्कृत प्रश्नोत्तर का अभ्यास भी करें। शेष प्रमाणों का अध्ययन आगामी व्याख्यान में। आज इतना ही। आप सभी सकुशल रहें। जय तु भारतम।